बुलंद है हौसले तो मुट्ठी में मुकाम है, मुश्किलें और मुसीबतें तो ज़िंदगी में आम है। बुलंद है हौसले तो मुट्ठी में मुकाम है, मुश्किलें और मुसीबतें तो ज़िंदगी में आम है। हो अगर ज़िंदा तो ताकत रखो बाजुओं में, लहरों के खिलाफ तैरने का, क्योंकि लहरों के साथ में बह जाना तो लाशों का काम है मेरे भाई। नमस्कार साथियों, मैं Rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार pvrstudy में। आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे त्रिकोणमिति, Trigonometry, इंग्लिश में बोलते हैं इसे। तो ये class UP board, Bihar board, CBSE board, Jharkhand MP, Delhi board, कोई भी प्रकार का बोर्ड है सबके लिए, क्योंकि एनसीईआरटी जो होता है ये सबका दादा होता है, इसी पर आधारित सभी का पाठ्यक्रम होता है, है ना। मुख्य रूप से ये शामिल होता है, बाकी एक्स्ट्रा वो लोग अपना दें अलग बात है, लेकिन होता सब में ये जरूर है, ठीक है। तो त्रिकोणमिति बहुत बेसिक तो पढ़ाना नहीं, क्योंकि आप कक्षा 10 में पहुँचे हो, तो जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है हम उसी में चलेंगे। क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा, समझाने की पूरी गारंटी होगी। इस क्लास में आपका एक्सरसाइज 8.1 के सारे क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। चलिए साथियों, त्रिकोणमिति में जो हमें इसमें आज यूज होगा लगेगा, वो सबसे पहले आपको ये चीजें देखना है, त्रिकोणमितीय अनुपात। तो त्रिकोणमितीय अनुपात में क्या देखोगे बाबू, जरा समझना। मुख्य रूप से त्रिकोणमितीय अनुपात तीन होते हैं। कौन कौन से हैं? साइन, कॉस, टैन, ठीक है। ये क्या है, आपस में भाई भाई हैं। साइन, कॉस, टैन तीन होते हैं। उसके बाद इनके तीन अपोजिट होते हैं, ठीक है। साइन का अपोजिट क्या होता है? कॉसेक होता है। अभी मैंने कहीं थीटा उटा नहीं लगाया है। थीटा क्या है? कोण को दिखाता है, प्रदर्शित करता है। थीटा जरूरी नहीं आप कुछ भी लगा सकते हो उसकी जगह पे, sine A, sine B, sine C कुछ भी लगा सकते हो। इस पे जरूरी नहीं कि सिर्फ थीटा ही लगाओ, ठीक है। और कॉस का क्या होता है? कॉस का सेक होता है, ठीक है। क्या होता है? सेक होता है। इसको मिटा देते हैं। और अगला क्या है पता है? टेन। टेन का कॉट होता है। ये आपको याद रखने हैं। अगर कोई पूछे कि कितने त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, ये ये है, ठीक है, या सी सी, तो आप बताओगे कि मुख्य रूप से तीन त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं। मुख्य रूप से कौन कौन? साइन, कॉस, टेन, हम यही पढ़ते हैं, ठीक है। इनके तीन अपोजिट होते हैं, साइन का कॉस सेक, कॉस का सेक और टेन का कॉट। इतना ठीक है। हाँ, इनकी जगह पर आप ऐसे थीटा भी लिख सकते हो कोण की जगह पे, ये भी कोई बुराई नहीं है। प्राय डिफॉल्ट रूप में थीटा ही माना जाता है कोण को, जहां कुछ नहीं होता है, ठीक है। थीटा क्या बोलते हैं इसे? ऐसे थीटा।
ये कोण को प्रदर्शित करता है, कितने अंश का कोण है, ठीक है। चाहे तो आप थीटा की जगह पे ऐसे भी लिख सकते हो, जरूरत के अकॉर्डिंग बदलता रहेगा, साइन तीस अंश, कॉस पैंतालीस अंश, टेन नब्बे अंश, वो सब चीजें आगे देखेंगे। पहले आप इतना जान लो, इनका स्क्रीनशॉट ले लो, ये हो गया, हो गया ना भाई। तो इसी तरह के बाबू इनके सबके अपोजिट के कुछ फार्मूले भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर जितना यूज होगा हम आपको क्वेश्चन के साथ साथ बताते जाएंगे तो अच्छा रहेगा। अगर एक्स्ट्रा में सूत्र लिखवाएंगे तो आप लोगों को मजा नहीं आएगी, है ना। अगर आप लोग चाहते हो कि हम आपको एक्स्ट्रा में पहले सूत्र सारे दे दें तो आप कमेंट करके बताइए क्लास में, हम आपको फार्मूला के लिए एक अलग वीडियो बना देंगे जिसमें सिर्फ फार्मूला होगा, ठीक है। चलिए तो अब हम चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखो भाई आप लोग स्क्रीन पे देखना बाबू, हाँ स्क्रीन पर भाई पहला प्रश्न दिखाओ यार, फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे देखिए, आ, क्या कहता है, दिख तो रहा ना क्लियर? अगर आपके पास एनसीईआरटी वाली किताब है तो आप किताब ले लो, उसमें देखो, आ, किताब नहीं तो स्क्रीन पे देखो, नीचे देखिए, नीचे साइड रहेगा, सही रहेगा ना। कहता है कि डी ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, लेकिन ये मुझे लगता है क्वेश्चन इन्होंने गलत टाइप करा है, त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है, आपकी किताब में होगा, ये क्वेश्चन थोड़ा गलत मिसप्रिंट है। त्रिभुज ए बी सी में क्वेश्चन पढ़िए, स्क्रीन पर दिख रहा है ना, आपको कहां से पढ़ना है, यहाँ लिखा है ना E X R E X eight point one class ten गणित Q1, उसके बाद से आपको पढ़ना है। जहां पर डी लिखा है वो क्या है, वो गलत है, वो डी नहीं, उस पर त्रिभुज रहेगा, मतलब त्रिभुज का निशान रहेगा, ऐसे ऐसे रहेगा, ठीक है, ये ऐसे होना चाहिए। त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण बी समकोण है, ए बी चौबीस सेंटीमीटर है, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर है, मतलब बी सी सात सेंटीमीटर है। तो कह रहा है फिर निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए, मतलब साइन ए कॉस ए, इसका मान ज्ञात कीजिए। बहुत आसान है भाई, फर्स्ट क्वेश्चन का सोल्यूशन स्टार्ट होता है यहाँ से। आ, देखते चलो देखते चलो देखते चलो। फर्स्ट क्वेश्चन का सोल्यूशन स्टार्ट होता है यहाँ से। हम क्या करेंगे, सबसे पहले मेरे भाई एक समकोण त्रिभुज बना लेंगे, ठीक है। एनसीईआरटी बुक आपके पास है तो पेज नंबर 200 पर है, यहाँ दिख रहा है ना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक समकोण त्रिभुज बना लेंगे, ये हमने बना लिया। इसमें और क्या कह रहा था, इसको एक साइड में बनाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, बीच में बना लेंगे तो हमारे लिए मुसीबत करेगा। हाँ? कह रहा कि कोण बी समकोण है, कोण बी समकोण है का मतलब ये है कि भैया हो जो नब्बे अंश बनेगा ना वो बी पर बनेगा। ये क्या है, बी समकोण है।
हमने इस पे रख दिया, बाकी और सबको कहीं भी रखो, ए और सी को कोई फर्क नहीं पड़ता, तो हम ए को यहाँ और सी को इनके बगल रख देते हैं। ये क्वेश्चन में कहा था, फिर से देख लो, त्रिभुज ए बी सी में जिसका कोण भी समकोण है, मैंने इतना कर लिया। कह रहा है कि ए बी चौबीस सेंटीमीटर है, ए बी रेखा ये है, ये कितना है, चौबीस सेंटीमीटर है, बी सी सात सेंटीमीटर है। बोलो दिया ना तुम्हारे सामने, दिया है ना। फिर कह रहा निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। देखो यार हमें निकालना क्या है, हमें निकालना क्या है, हमें निकालना तो एक्चुअली क्या है, ज्ञात करना है क्या, देखो ज्ञात करना है, हाँ? चाहे आप एक चीज और भी लिख दो उसके ऊपर, दिया है, दिया हमें क्या क्या, त्रिभुज ए बी सी ये दिया है, हाँ? इसमें ए बी सात सेंटीमीटर दिया है, बी सी चौबीस सेंटीमीटर दिया है, ये हमें दिया गया है, ठीक है। ज्ञात करना है साइन ए, भाई साइन ए अभी मैंने बताया साइन थीटा के बारे में ना, जैसे वैसे ये भी है। एक्चुअली अभी मैं आपको एक चीज और नहीं बताया जो बताना चाहिए, सुन लो, बता रहा हूँ, इधर आओ, चलो। आ, ये आपको याद रखना है, क्या? ये अलग है, सूत्र का पार्ट है, याद रखना, इसे कहीं भी लिख लो, ये क्वेश्चन का हल नहीं है, ठीक है, ये फार्मूला का पार्ट है। साइन थीटा, थीटा को डिफॉल्ट रूप में अक्सर हर जगह लिखते हैं, इसलिए मैं थीटा लिख रहा हूं, ठीक है। तो साइन थीटा बराबर होता है मेरे भाई लंब बटे कर्ण, क्या होता है, लंब बटे कर्ण, ये सूत्र है। अब कैसे होता है मैं अभी बता रहा हूं, सुन लीजिए, ठीक है। ये आपको याद रखना है, एल ए एल और के के ए, लाल बटा कक्का याद रखना है, ठीक है, क्योंकि तीनों मुख्य रूप से त्रिकोणमितीय अनुपात हैं और ये तीन ही लेटर है। तो ये एक हो गया साइन के लिए यल अपान के, यल अपान के का मतलब ये हुआ बाबू कि यल मतलब लंब, के मतलब कर्ण, ठीक है। कॉस के लिए दूसरा हो जाएगा ए अपान के, ठीक है, कॉस के लिए हो जाएगा ए अपान के का मतलब जानते हो, ए अपान के कॉस के लिए, ए मतलब आधार, क्या आधार, ऐसे लिख लीजिए, के का मतलब कर्ण, ठीक है। और टेन के लिए यल अपान ए, यल का मतलब लंब, ए का मतलब आधार, ठीक है, क्या यल अपान ए यानी लंब, हाँ बटा क्या आधार, समझ रहे हो ना। तो ये आपको याद रखने हैं, ये फार्मूले बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें कैसे याद रखोगे, कोई बड़ी बात है नहीं। लाल बटा कक्का, भाई काका सबके हैं, अरे काका मतलब चाचा, जिसे अंकल बोलते हो तुम लोग, अब आंटी का काम नहीं इसमें, नहीं तो घंटी बज जाएगी तुम लोग की अगर आंटी का नाम लिया तो, सिर्फ अंकल बस। चलो लाल बटा कक्का।
ये समझ में आ गया? ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इनके जो चचेरे भाई हैं अपोजिट वाले, जैसे कॉसेक ना, साइन का भी बताया था ना, कॉसेक इसका उल्टा होता है, कॉस का सेक होता है, टेन का कॉट होता है ना, उनका फार्मूला भी ऐसे ही उल्टा होता है। जैसे अगर मैं एक आध दिखा देता हूँ, बाकी अभी काम लगेगा तो दिखाता जाऊँगा जहां जहां जरूरत होगी। जैसे कॉसेक थीटा क्या होता ना बाबू, जैसे साइन थीटा का सूत्र लंब बटे कर्ण होता है इस फार्मूले से ना, उसी तरह से कॉसेक का इसका जैसा अपोजिट उल्टा, यानी कर्ण ऊपर हो जाएगा लंब नीचे हो जाएगा, ठीक है। तो कर्ण बटा क्या होगा, लंब, यानी इनके लिए खोपड़ी नीचे हो जाती है और पैर ऊपर हो जाता है, समझ गए। इसी तरह से सेक का भी हो जाएगा, सेक का कर्ण बटे आधार हो जाएगा। हाँ, कॉट का क्या हो जाएगा, कॉट का हो जाएगा आधार बटे लंब, समझ गए। तो ये सूत्र आपको मालूम है, तो हम इसी सूत्र के माध्यम से इसका मान यहाँ पर पहले लिखेंगे। साइन का सूत्र क्या होता भैया, लंब बटे कर्ण। क्या होता है, लंब बटे कर्ण। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं जानते हो कि नहीं? इंग्लिश में इसको हाइपोटेंशन ऐसे कुछ बोलते हैं ना। हम्म, हाइपोटेंशन किसको बोलते हैं? कर्ण को ना। लंब को क्या बोलते हैं? परपेंडिकुलर क्या बोलते हैं भाई? हाँ जानते हो ना। तो इंग्लिश वाले जो बच्चे हैं वो भी समझ जाएंगे, मैं वो भी लिख दूंगा, थोड़ा सा रुकना। चलिए देखिए, एक्चुअली ने इंग्लिश में क्या बोलते हैं वो मैंने यहाँ पे लिख दिया, आप यहाँ पर समझो समझो समझो। देखो लंब को क्या बोलते हैं भाई, परपेंडिकुलर या वर्टिकल भी कहा जाता है। कर्ण को हाइपोटेनियस बोलते हैं, ठीक है। ये सीबीएसई वालों के लिए आसान हो जाएगा। यानी साइन थीटा या साइन ए इक्वल क्या होगा, परपेंडिकुलर अपार हाइपोटेनियस। आप कह सकते हो शॉर्टकट में पी अपान एच, ओके, ठीक है। तो यहाँ पर हम इंग्लिश मीडियम वालों के लिए ऐसा भी लिख सकते हैं पी अपान एच, पी मतलब परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस, ठीक है। यहाँ पर आधार का मतलब इंग्लिश मीडियम वालों के लिए बी, बी मतलब बेस और कर्ण का मतलब हाइपोटेनियस, ओके। लंब, लंब का मतलब परपेंडिकुलर और आधार का मतलब बेस। ये इनके फार्मूले हो गए आप सभी के लिए, ठीक है, डन। तो देखो मेरे भाई, हमें साइन ए का मान फाइंड करना था, यानी लंब बटे कर्ण, परपेंडिकुलर अपार हाइपोटेनियस, और जो हमें फिगर दिया है इसमें हमें हाइपोटेनियस दिया ही नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम ये करेंगे, पहले इसकी त्रिभुज की तीसरी साइड को फाइंड करेंगे, ठीक है। त्रिभुज की तीसरी साइड को फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम का यूज करेंगे। अब देखते जाओ आगे आगे क्या क्या होता जाता है, ठीक है। पाइथागोरस की थ्योरम का क्या करेंगे, यूज करेंगे। तो इसको हम मिटाएंगे सबसे पहले, ठीक है, मिटाऊं, चलिए लिखिए। देखिए आपकी कॉपी में जगह होगी तो आप सबसे पहले क्या करोगे लिखने में, ये तो फार्मूला का पार्ट था, इसको तो आपको क्वेश्चन में दिखाना नहीं है, हाँ एग्जाम में इतना बड़ा ये सब पूरा करके नहीं दिखाना परीक्षा में। आपके कॉपी में जगह होगी तो आप चाहो तो बगल बगल में।
इसको ऐसे लिख सकते हो जैसे मैं लिख रहा हूँ, अगर नहीं बगल बगल में लिखने की जगह अगल बगल तो नीचे ऊपर लिखना है तो पहले ये लिखना पूरा, उसके बाद तब इसको करना, ठीक है। हम्म जिनकी कॉपी में कम जगह है वो पहले चित्र बनाएँगे, चित्र बना के इस भुजा का नाम जो मान मैं निकाल रहा हूँ उसको लिखेंगे, उसके नीचे ये सब करेंगे, ठीक है। हमारे में जगह तो मैं बगल बगल कर ले रहा हूँ। चलो तो हम क्या करेंगे, ए सी का स्क्वायर करेंगे इक्वल ए बी का स्क्वायर और प्लस बी सी का स्क्वायर। कुछ बच्चे कहेंगे ये कैसे हो गया, बता रहा हूँ, देखो थोड़ा छुप रहा है उसको भी बता रहा हूँ। आप ऊपर लिख लोगे पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। क्या लिखोगे यहाँ पर, पाइथागोरस प्रमेय से। ये क्या है, पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र है, सुन लीजिए। पाइथागोरस प्रमेय होता है, क्या होता है पता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर धन लंब का स्क्वायर। ये क्या होता है बाबू, ये होता है पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। इधर साइड में थोड़ा सा कट रहा है हल्का सा, तो मैं वो आपको यहाँ पर शो कर देता हूँ, ठीक है, डन। चलिए समझ गए ना आप लोग। तो पाइथागोरस प्रमेय में सारा मान रख के निकाल लेते हैं। हमें एसी का मान फाइंड करना है, तो ठीक है भाई, ए बी का मान कितना दिया बाबू, चौबीस दिया है, तो चौबीस का होल स्क्वायर, और बी सी का मान सेवन दिया, सेवन का स्क्वायर, चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर और ये उनचास। आप सबको पता है ना, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, नो डाउट। इनको ऐड करेंगे 625 आ जाएगा। कितना आएगा, 625। यानी जो एसी का स्क्वायर है वो कितना आया, 625 आया। एसी बराबर निकालोगे, आपको पता है इसका वर्गमूल हो जाएगा, इतना तो सबको पता है। तो भैया एसी बराबर आएगा बाबू 25, कितना आएगा 25 सेंटीमीटर, ठीक है, कितना आएगा 25 सेंटीमीटर। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। इतना आप लोग क्या करेंगे, कॉपी में सबसे पहले इतना करेंगे, यहाँ तक, यहाँ तक करने के बाद फिर ये चीजें लिखेंगे, ठीक है। हम्म, ये चीजों का मतलब ये जो भी है, या ऐसे भी कैसे भी लिख लो, कोई दिक्कत नहीं, सब सही हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आप बगल बगल भी लगा सकते हो, जगह बहुत होती कॉपी में। हाँ चलो अब देखिए हमें मिल गया, सब मिल गया इसमें। तो साइन ए का मान कितना हो जाएगा बाबू, हाँ साइन ए का मान कितना हो जाएगा, लंब बटे कर्ण यानी परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस। इसमें से देखो अगर हम बात करें ए की, ध्यान रखना यहाँ पर ए है ना, तो इसके जो सामने की साइड होगी जिस पर एंगल बनता है, जैसे साइन ए, एंगल बदलने से सारा मान बदल जाता है। तो साइन ए, ए के सामने की जो साइड है वो क्या हो जाएगी, लंब हो जाएगी। लंब का मतलब जानते हो, परपेंडिकुलर। तो सेवन है, ये लंब है, हाँ? और कर्ण, कर्ण कभी नहीं बदलती, हाइपोटेनियस हमेशा वही रहती है, चाहे आप जो भी साइड बदल लो, ठीक है, कभी नहीं बदलती है। तो इसका अगर हम बात करें तो ये बी सी अपान ए सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा बाबू, बी सी अपान ए सी। ये बी सी का मान वहाँ से देख लो सेवन है, ए सी का मान पच्चीस है, ये आपका आंसर हो गया। अगला इसमें और भी कुछ पूछा था, क्वेश्चन दिखाइए स्क्रीन पर तो मैं आपको बताता हूँ।
अगला इसमें क्या पूछा था भाई? कॉस ए भी पूछा था, पहले वाले में ही था ना इसमें, पहला वाला क्वेश्चन में ही था दोनों, साइन ए पूछा था और कॉस ए पूछा था। तो कॉस ए का सूत्र क्या होगा? अभी अभी मैंने लिखा था लाल बटा कक्का ना, तो लाल बटा कक्का से क्या हो जाएगा? आधार बटे कर्ण। इसका फार्मूला क्या होगा? आधार बटे कर्ण, यानी इंग्लिश में बोले तो बच्चा बेस अपान हाइपोटेनियस, ठीक है बाबू। तो इसमें अगर हम कॉस ए लेंगे तो इसमें भी सब कुछ वही रहेगा, कोण नहीं बदलेगा तो कोई भी भुजा नहीं बदलेगी, लेकिन सूत्र बदला इसलिए मान बदल जाएगा। तो आधार यानी बेस क्या होगा भाई? इसके सामने की भुजा हाई परपेंडिकुलर है तो ये बेस है 24 यानी ए बी, ए बी क्या है? बेस है, क्या है? बेस है। और इसको भी लिख दूं, चलो लिख देता हूं। कुछ लोग कहेंगे ये दोनों अलग अलग तरीके से क्यों हो गया, कोई तरीका नहीं बदला है। ऊपर देखो मैं इसका पहले फार्मूला लिखा हूँ, मान नीचे लिखा हूँ, तो ये भी फार्मूला लिख रहा हूँ एक प्रकार से जान लो। तो चलो मान नीचे ही लिख देता हूँ, ये तो अभी ऊपर सूत्र है, सूत्र लिखा हूँ ना हिंदी इंग्लिश में। तो ठीक है, कॉस ए का मान निकाल लेते हैं। आधार बटे कर्ण, भाई आधार यानी बेस ए बी और कर्ण ए सी, ये हो जाएगा बाबू आपका A B upon A C, ठीक है। ए बी का वैल्यू रख दो, ट्वेंटी फोर है, ए सी का ट्वेंटी फाइव है, ये हो गया आपका दो। इसको लिख लीजिए जल्दी से, स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं आगे दिखाता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी करिए। हो गया, ठीक है, बहुत जल्दी करिए भाई, डन। स्क्रीनशॉट ले लो बाबू जल्दी जल्दी से, देर मत किया करो। हाँ चलो, तो इसका पहला पार्ट हो गया क्वेश्चन का। दूसरा पार्ट क्या कहता है जरा ध्यान दीजिए, इधर साइड में क्वेश्चन अब दिखाइए, इसका मान भी हम लोग निकाल देते हैं। दूसरे पार्ट का भी क्या कहता है, चलो पहला तो हो गया ना। दूसरा में कह रहा है कि साइन सी और कॉस सी का मान ज्ञात कीजिए ना। देखो क्वेश्चन ऊपर दिख रहा है, हम्म, सबसे ऊपर देखो टॉप पे, साइन सी और कॉस सी का वैल्यू निकालना था, ठीक है। इसको मिटा दो, हटाओ जल्दी जल्दी, फटाफट हटाओ भाई, देर नहीं। तो ये हो गया काम खत्म। देखिए साथियों ये भी ऐसे ही हो जाएगा, इसमें थोड़ा सा अंतर होगा, बिल्कुल थोड़ा सा, एकदम नन्हा सा। वो अंतर क्या है जरा समझते चलो, समझते चलो कैसे होगा। हम्म, ठीक है, यहाँ पे समझो हमें क्या निकालना है अब, साइन सी। हाँ, तो साइन सी देखो, साइन सी मतलब कोण बदल गया, अब एंगल बदल गया, ये कोण यहाँ पे बनेगा अब सी, तो इसके लिए सामने की भुजा लंब होगी, यानी जो परपेंडिकुलर है वो क्या है, वर्टिकल जिसे बोलते हैं, इसके सामने की भुजा है, और बेस बीसी हो जाएगी और ये हाइपोटेनियस एसी ही रहेगी। तो साइन सी के लिए क्या हो जाएगा भाई, सूत्र तो वही रहेगा, लंब बटे कर्ण, हाँ यही रहेगा ना, यानी लंब मतलब परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस, ये फार्मूला है। तो ठीक है, मान निकाल लेते हैं।
सीधी सी बात है, अगर हम सी पर एंगल लेते हैं तो इसके सामने की भुजा लंब हो जाएगी, हाँ मतलब परपेंडिकुलर हो जाएगी, तो ये हो जाएगा सामने की भुजा ए बी, कर्ण यानी ये हमेशा वही रहेगी, तो साइन सी का मान आएगा twenty four upon twenty five. Done. इसी तरह इसी में साथियों कॉस सी का मान भी पूछा था बाबू, तो इसका भी फार्मूला वही हो जाएगा, आधार बटे कर्ण, आप सबको पता है, आधार मतलब बेस, कर्ण मतलब हाइपोटेनियस। हम्म, नीचे जगह नहीं, मैं इसलिए का आंसर इसके सामने ही लिख दे रहा हूँ, डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, अब भुजा का नाम नहीं लिखूंगा, ठीक है। आधार बटे कर्ण, तो देखो बाबू ये लंब हो जाएगा सामने, ये नीचे बेस हो जाएगा, ये कर्ण हो जाएगा, तो सात बटा पच्चीस। इसमें किसी को कोई डाउट है? नहीं ना, ठीक है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट क्वेश्चन, डन। आगे बढ़े, ठीक है। इसमें और भी कुछ पूछा था, स्क्रीनशॉट इतना ले लीजिए आप लोग, या फिर वीडियो को रोक करके लिखिए, फिर मैं अगला दिखाता हूँ इसमें और क्या पूछा था। बहुत जल्दी करिए, मैं सामने से हट गया हूँ, आप लिखो फटाफट। हो गया? चलिए ठीक है, मैं आगे बढ़ता हूँ। ओके ओके, ठीक है ठीक है, मैं आगे आता हूँ। ओके डन। चलो, तो ये फर्स्ट क्वेश्चन डन हो गया, इसमें और कुछ नहीं पूछा था, नहीं पूछा था ना। सेकंड प्रश्न पे आ जाओ। दूसरा नंबर में क्या पूछ रहा है, आ, बहुत बड़ा इसको नहीं दिखाया जा सकता है। क्वेश्चन सेकंड आसान है, कह रहा है आकृति में tan P minus cot R का मान ज्ञात कीजिए। अब आकृति कहाँ है? आकृति तो शायद आपको दिखाई नहीं गई है, तो वो आकृति मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, यू डोंट वरी, ठीक है। आकृति बना के दिखा देता हूँ, आकृति मतलब फिगर। हम्म, चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो भाई, उस आकृति को हम इसी को मान लेंगे जो यहाँ पे बनी हुई है। आप लोग एक बार बनाओगे नीचे फिर से फिगर, उसी में काम नहीं चलाओगे। ये तो मेरा जुगाड़ है, आ, मुझे बोर्ड पे बनाना इसलिए मैं बना ले रहा हूँ। तो बच्चों सेकंड क्वेश्चन का हल शुरू करते हैं। वैसे मुझे मिटाना पड़ेगा इसको भी, हाँ ठीक है। चलो, ये सेवन सेंटीमीटर है, इसको मिटाना पड़ेगा, इसको भी मिटाना पड़ेगा, इसको भी मिटाना पड़ेगा। ओके, दूसरा क्वेश्चन कक्षा 10 की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स एक्सरसाइज 8.1, प्रश्न संख्या सेकंड। ठीक है, आ गए सभी तैयार पूरा एकदम? इनके नाम भी बदलने पड़ेंगे हमें, क्योंकि उसमें पी क्यू आर के बारे में बात हो रही है। हाँ, तो भाई इनके नाम भी मैंने हटा दिए, बस बचा क्या है, कुछ बचा ही नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन पढ़िए क्या कहता है। इस आकृति में फिगर में जो दिख रहा है टेन पी और कॉट आर का मान ज्ञात कीजिए। इस फिगर में थोड़ा अंतर है, वो देखो ये है।
देखो भाई ऊपर पी है, इसमें क्यू समकोण है और ये आर है, ठीक है ना बाबू। ये आकृति है जो आपकी किताब में दी गई है ऐसे ही। ये बारह तेरह सेंटीमीटर है, ये बारह है और नीचे वाली नहीं दी है, नहीं दिख नहीं रहा है क्या आपको? अच्छा क्वेश्चन से छुपा हुआ है, क्वेश्चन नीचे आ जाबे, काय को डिस्टर्ब कर के रखा है। चलो ठीक है, अब क्या करेंगे हम लोग, हमें पूछा क्या है, हम लिखेंगे यहाँ पर, क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखो दिया है। दिया है, क्या दिया है भाई, एक समकोण त्रिभुज दिया है, हम्म सबको पता है ना, लिखो दिया है त्रिभुज पी क्यू आर जिसमें कोण क्यू समकोण है, ठीक है, ये दिया है। निकालना क्या है, ये भी लिख लो इधर साइड में, ज्ञात करना है, ज्ञात करना है, हमें ज्ञात करना है tan P minus cot R, ठीक है, ये ज्ञात करना है। साथियों जब तक हमें तीनों साइड नहीं पता होंगी तब तक हम tan या कॉट का मान नहीं निकाल पाएंगे, ना ही कुछ ज्ञात कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम इसमें पी क्यू आर का मान निकालेंगे। जब क्यू आर आ जाएगा तो हम tan पी और कॉट आर का मान कहीं से निकाल के लाके इसमें रखेंगे। हमें tan पी का मान और कॉट आर का मान कैसे निकालना है ये हमें क्वेश्चन में नहीं दिखाना करके, अगर दिखा दोगे तो कोई गलत नहीं है, लेकिन करना कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। हट नहीं रखा है भाई, हम्म चले आगे बढ़े, ठीक है, ओके चलो ठीक है, क्वेश्चन हटा देते हैं। चलो अब लिखिए, अब पाइथागोरस प्रमेय से, अब पाइथागोरस प्रमेय से, हाँ भाई पाइथागोरस थ्योरम। चलिए साथियों इसमें पाइथागोरस प्रमेय हम सबको पता है क्या होता है, ए सी का स्क्वायर होता है, यानी कर्ण का स्क्वायर इक्वल ए बी का स्क्वायर और धन बी सी का स्क्वायर, ये हम सबको अच्छे से पता है। तो ए सी का स्क्वायर मतलब कितना दिया है, थर्टीन दिया है, हाँ। ए बी का स्क्वायर, भाई देखो ये थोड़ा सा मैंने गड़बड़ ये किया, ए सी ए बी लिख दिया, इसमें क्या है ना, पी क्यू आर दिया है, तो सीधा सीधा ये मानो कर्ण का स्क्वायर यानी हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल आधार का स्क्वायर यानी बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, हाँ। तो इसे हम इस फिगर के अकॉर्डिंग अगर लिखेंगे तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा पी आर का स्क्वायर, क्या बनेगा बाबू, पी आर का स्क्वायर, और ये बेस का मतलब क्यू आर का स्क्वायर, समझते चलो, ठीक है। इस चित्र के अकॉर्डिंग बनेगा ये क्यू आर का स्क्वायर और ये पी क्यू का स्क्वायर।
ठीक है, जैसे लिखा गया उसी के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे। तो ये बनेगा आपका पाइथागोरस प्रमेय का फार्मूला। ठीक है, डन, ओके। चलो अब हमने लिख दिया पी आर का मान तेरह था, क्यू आर का मान क्यू आर दिया नहीं है तो क्यू आर ऐसे लिख देंगे, और ये पी क्यू दिया है बारह का स्क्वायर। समझते चलिए, बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली किसी को। ठीक है, डन, ठीक है, ओके ओके ओके। चलो अब यहाँ से हम क्या करेंगे साथियों, ये थर्टीन का स्क्वायर ऐसे लिख देंगे, ये बारह का स्क्वायर इधर साइड में आएगा, माइनस में हो जाएगा, उधर प्लस में है, इक्वल क्यू आर का स्क्वायर। इसमें किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं ना। अब तेरह का स्क्वायर आपको पता है कितना होता है, वन सिक्स नाइन होता है, माइनस वन फोर फोर होगा, इक्वल क्यू आर का होल स्क्वायर। याद रखना यहाँ पे स्क्वायर लगेगा बबुआ, ये हर जगह स्क्वायर रहेगा, यहाँ भी स्क्वायर रहेगा। इसको घटा लीजिए, पाँच आएगा, हाँ आ, सबको पता है, दो आएगा यानी पच्चीस आएगा ना। कुल मिलाकर के अगला कितना आएगा, पाँच आ जाएगा, कितना आएगा, पाँच आएगा ना। तो हम सबको पता ही है क्या आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा, equal Q R, Q R बराबर अंडर रूट पच्चीस, कुल मिला के पाँच आ जाएगा ये। इतना तो तुम जानते हो पाइथागोरस प्रमेय वगैरह, तो क्या आएगा पाँच। ठीक है, इतना लिख लिया। अब देखो भाई, समझ रहे हो, ये रफ कार्य है जो मैं इधर करूंगा, ये रफ कार्य है, चाहे तो इसको करके दिखा दो या ना दिखाओ, एग्जाम में कोई जरूरी नहीं है, हमें ये निकालना था। ठीक है, तो हम क्या करेंगे बाबू, टेन पी का मान निकालेंगे कहीं साइड में, ये रफ कार्य है, कहीं भी निकाल लेना, बाद में ला जाके यहाँ पे रख देना। ये मेन सोल्यूशन हो रहा है, ये भी मेन सोल्यूशन का पार्ट है, लेकिन ये नहीं है। ठीक है, हाँ बाकी लेकिन इसको गोचना मत, बगल में लगा देना साइड में कॉपी में, जिससे एग्जामिनर को पता चले कि तुम्हें आता है, निकाले हो, ये ना जाने फलनवा कैसे देखे हो, समझ रहे हो ना, इसलिए चलो। तो टेन पी बराबर क्या होगा, आपको पता है लाल बटा कक्का वाला फार्मूला लगाएंगे बाबू, लाल बटा कक्का, हम्म ये लाल बटा कक्का सूत्र लगाएंगे तो लंब बटे आधार हो जाएगा, क्या हो जाएगा, लंब बटे आधार। तो भाई कोण पी पर बनेगा, ध्यान रखना, लंब बटे आधार यानी कि परपेंडिकुलर अपान बेस। जब कोण यहाँ पर बनेगा तो इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, पी के सामने की भुजा क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी यानी लंब होगी। तो लंब का मतलब क्या है, पांच है ना, तो ये हम लिखेंगे पांच, डायरेक्टली लिख देंगे। आधार भाई अगर इस पे एंगल बनेगा, इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, ये हाइपोटेनियस होगी, तो ये बेस होगी, तो बेस कितना है, ट्वेल्व। अगला हमें काम लगेगा कॉट आर का, तो कॉट आर भी यहीं से निकाल लेंगे। अब ध्यान रखना, अब ये बेस आधार कर्ण इनमें गचर पचर हो जाएगा। अब कोण यहाँ बनेगा ना, तो इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, ये लंब होगी, ये आधार होगी, ये कर्ण होगी। कोण यहाँ बन रहा है यहाँ, तो ये क्या होगी, ये लंब होगी, परपेंडिकुलर होगी। इसका सूत्र क्या होगा भाई, टेन का तो उल्टा कॉट बताया था, बताया था ना, तो ये सब लिखने की जरूरत है नहीं है यार, ये तो इन्हीं के पड़ोसी हैं, उल्टा होता ना, इसका अपोजिट होता है, तो ये लंब बटे आधार होता है, तो ये आधार बटे कर्ण होता है। नहीं अरे आधार बटे लंब होता है, मतलब उसी का उल्टा हो जाता है बस। तो ये पाँच बटा बारह की जगह पे बारह बटा पाँच हो जाएगा, ठीक है। इसमें किसी को कोई दिक्कत परेशानी कोई डाउट नहीं ना? हम्म, क्यों? मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़। कॉट आर है, ओहो सॉरी यार, ये हो जाता, ठीक है जो मैं बताया गलत नहीं है, ये हो जाता, लेकिन दोनों कोण एक समान होते तब। ऐसा जो मैं बताया ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसमें बाबू एंगल अलग अलग है, इसमें पी है इसमें आर है। अगर ये कोण दोनों पी पी होते तब तो ये हम लिख सकते थे जो लिखा हूं, सही है, लेकिन ये कोण इसमें अलग हो गया, ये आर हो गया भाई, इसका कोण यहाँ से देख रहा है, उसका कोण वहां से देख रहा था, तब ये उल्टा नहीं हो सकता, ये गलत है, ठीक है। लेकिन हाँ सूत्र नहीं गलत है, सूत्र तो सही है, आधार बटे कर लंब ही होगा। क्या होगा? आधार बटे लंब होगा, ये फार्मूला गलत नहीं है, बेस अपान परपेंडिकुलर, ठीक है। तो अगर कोण आर पे बनेगा, इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर होगी, यानी ये लंब होगी, ठीक है, और बेस नीचे वाली भुजा होगी, तो ये क्या हो जाएगा पाँच, बेस पाँच है और बारह, दोनों का मतलब एक ही आएगा मान। अब यहाँ लाके मान रख देंगे five upon twelve minus five upon twelve, इतना बुझाने के बाद देखो इसमें ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है, जीरो आ जाएगा। भाई सीधी सी बात है, दोनों एक समान है ना, चाहे तो इनको हल करो चाहे डायरेक्ट जीरो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन थोड़ा हल कर देना, एग्जामिनर जाने का लड़का मेहनती है, ठीक है। इसको लिख लियो, मिटा दूं इसको, साइड में आप कहीं दिखा देना अपनी कॉपी में, इधर साइड में लगा देना या कहीं लगा देना, एग्जामिनर दिख लेगा, खुश हो जाएगा। हम्म, चलो तो क्या करना है, ये तो ऐसे रफ का कार्य था जो मैं अभी मिटाया, इसको दिखाना कोई जरूरी नहीं है, अगर आप नहीं दिखा पाते हो एग्जाम में तो मत दिखाओ, हाँ लिखना जरूरी नहीं है पेपर में, लेकिन समझना जरूरी है। इसको थोड़ा डिटेल में हल करेंगे तो क्या होगा बाबू, देखो आधार आधार बराबर है, हाँ, तो इसे हम लिख सकते हैं पाँच माइनस पाँच घटेगा जीरो अपान बारह, हाँ इक्वल जीरो। ये तीन लाइन बुझाओगे तो ऐसे हो जाएगा। हो गया आपका ये सेकंड नंबर क्वेश्चन डन हो गया। अगला क्वेश्चन तीसरा नंबर ध्यान देना, तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है वो भी मैं बताऊंगा, बस प्यार से देखते जाओ, ठीक है, देखो मगर प्यार से। हम्म, चलिए आगे बढ़ें। तीसरा क्वेश्चन देखो, ध्यान दीजिए, ये क्वेश्चन भी वैसे ही है जैसे आपने अभी तक दो क्वेश्चन देखा है, ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिए, बहुत आसान है। इसमें कह रहा है कि यदि साइन ए का मान दिया है तो आपको कॉस ए और टेन ए निकालना है। तो प्यारे बच्चों आपको सिंपल में कुछ ज़्यादा नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ एक समकोण त्रिभुज बना लेना है। हम्म, उसमें साइन और कॉस के जो मान दिए गए हैं ले जा करके रख देना है, ठीक है। आ, क्या ऐसा था दोनों चित्र में? ऐसा नहीं था शायद ना, तो मैं तीसरा चलो आपको बता ही देता हूँ तरीका कैसे करना है, फिर कर लेना, ठीक है। देखो समझो, थर्ड नंबर क्वेश्चन में भाई समझना, ये आपके लिए होमवर्क है, लेकिन मैं थोड़ा हिंट्स दे दे रहा हूँ, आप समझते चलिएगा बिल्कुल अच्छे से, ठीक है, दिल से।
सबसे पहले आपको इधर एक त्रिभुज बना लेना है, हाँ, एक ऐसे ट्रायंगल बना लेना है, ठीक है, डन। इसमें देखिए ए बी की बात हुई है ना, टेन ए और कॉस ए निकालना है, यानी साइन ए दिया है, मतलब हम इनके जो नाम लिखेंगे वो ए बी सी की रूप में ही लिखेंगे। अब इसमें क्या समकोण है ऐसा कुछ नहीं कहा है, तो हम कहीं भी कुछ भी लिख सकते हैं ए बी सी, ठीक है। उसके बाद साथियों हमें ये चीज़ निकालना है कि हमें साइन ए दिया है ना, यहाँ पे लिखेंगे दिया है, क्या लिखेंगे यहाँ पर, दिया है मतलब गिवन, ठीक है। क्या गिवन है बाबू, हम्म, ये तीन बटा चार दिया है ना। आपको पता है कि साइन ए बराबर जो सूत्र होता है वो लंब बटे कर्ण होता है, यानी परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस होता है। तो अगर हम यहाँ पर ए लेंगे तो इसके सामने की भुजा ये लंब होगी, ये आधार होगी और ये कर्ण होगी। बोलो होगी कि नहीं? अगर उसको ए लेंगे कोण, तो सामने की भुजा लंब है वो आधार है। तो भाई इसमें हमें लंब और कर्ण दिया है, लंब तीन दिया है, कर्ण को चार दिया है, तो लंब की जगह पर तीन रखेंगे, कर्ण की जगह पर चार रखेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे समझना। अब हमें क्या निकालना है, इसको निकालना है आधार को। आधार को क्यों निकालेंगे भाई, आधार को पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लोगे जैसे मैंने अभी बताया था वैसे ही, ठीक है। अब आपकी सारी कहानी पूरा हो गई ना, यही मेन था, बाकी आगे आप लोग कर लोगे ना। भाई सीधी सी बात है यार बाबू, देखो इसमें क्या निकालना है, कह रहा कि कॉस ए और टेन ए का मान ज्ञात कीजिए। तो कॉस ए बराबर सीधा सा सूत्र लगाओगे आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण, आधार का मान निकाल लोगे पाइथागोरस प्रमेय जैसे अभी मैं बताया था वैसे ही, और कर्ण रख दोगे हो गया। उसी तरह से टेन ए का मान निकाल लोगे, हाँ टेन ए का मान निकाल लोगे, पाइथागोरस प्रमेय अभी मैं बताया हूँ ना भैया, बताया हूँ ना बाबू, चार चौका सोलह, तीन त्रिका नौ, हाँ सोलह में से नौ हो गया कितना आएगा, नौ सात सोलह ना, अंडर रूट सात आएगा, क्या आएगा, रूट सेवन आएगा ना, कर लेना, ठीक है। नहीं आएगा तो कमेंट करके बताना। डन। इसमें किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं ना, जैसे मैंने पहला दूसरा बताया पाइथागोरस प्रमेय लगाओ, इसका मान निकालो फटाफट, रख दो, हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। स्क्रीन पर आपको पूरा क्लियर सब कुछ दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर चौथा, हाँ चौथा नंबर क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि बताने लायक है थोड़ा मोड़ा, वैसे ज़्यादा कुछ नहीं है, इसको भी मैं बता दे रहा हूँ, थोड़ा समझते चलिए। साथियों देखिए इसमें क्या दिया है, कह रहा है यदि कॉट ए बराबर आठ हो तो साइन ए और सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। कॉट ए नहीं, पंद्रह कॉट ए दिया है ना, ठीक है। सीधी सी बात है इसमें भी, चलो देखो जो ये पंद्रह कॉट ए दिया है ना बाबू, इसको क्या करोगे पता है, यहाँ से आप कॉट ए का मान निकालोगे। तो कॉट ए निकालना बहुत आसान है, कोई मुसीबत नहीं है, हम्म, बहुत आसान है।
यहाँ पर समझिए, देखिए क्या दिया है भाई, पंद्रह कॉट ए बराबर आठ दिया है ना, आपको दिख रहा है? तो पंद्रह कॉट ए बराबर आठ दिया है, तो बाबू यहाँ से हम निकाल सकते हैं कि कॉट ए का जो मान होगा वो आठ बटा पंद्रह होगा। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? ना हो गया ना? अगर कॉट ए का मान आपको दिया है तो इस तरह से आप एक त्रिभुज बना लीजिए समकोण वाला, और साइन ए और सेक ए का मान निकल जाएगा ना। भाई कॉट ए का जो मान दिया है उसको इस त्रिभुज में ला के रख दोगे, जो एक भुजा बचेगी उसको पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लेंगे। बोलो हो जाएगा ना, जैसे मैंने अभी बताया वैसे ही, ठीक है। तो ये होमवर्क रहेगा, इसलिए आप कर लेना। मैंने जो पहला और दूसरा प्रश्न करवाया है, जिन बच्चों ने उसे ध्यान से देखा है वो इसे सब कर ले जाएंगे, ठीक है। ये क्या है आपका हो गया होमवर्क है। पांचवा भी होमवर्क ही रहेगा, छठवां से हम बताएंगे। ये सभी होमवर्क है जिनमें हिंट दे रहा हूँ, ये मैं करवा नहीं रहा हूँ, ये सिर्फ हिंट्स दे रहा हूँ, होमवर्क है। पांचवा में देखो, इसमें भी ऐसे ही कह रहा है, कह रहा है कि यदि सेक ए बराबर तेरह बटा बारह है तो अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात परिकलित कीजिए। अन्य सभी का मतलब ये है कि देखो मुख्य रूप से तीन त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, लेकिन अगर हम सभी की बात करें तो कंप्लीटली छह होते हैं, क्योंकि तीन तो मेन होते हैं, तीन उनके अपोजिट होते हैं। तो इसमें अगर हमें सेक ए का मान दिया है, यानी अपोजिट वाले का ही मान दिया है, कॉस के अपोजिट का मान दिया है, यानी हमें साइन, कॉस, टेन, कॉट और कॉसेक इन सब के मान फाइंड करने हैं। तो क्या करोगे आप, एक त्रिभुज बना लो, उसमें सेक ए का मान लंबटे कर्ण के आधार पे, मतलब जैसे भी इसका सूत्र बनता है रख के सारे मान निकाल लेंगे। नहीं आएगा तो मुझे बताना, ठीक है। छठा प्रश्न है जो बताने लायक है, मैं इसको बता रहा हूँ। देखिए बहुत आसान है ये। कह रहा है कि यदि कोण ए और कोण बी दोनों न्यून कोण हो, एक्यूट एंगल हैं, तो कॉस ए बराबर कॉस बी है। हाँ, तो दिखाइए कोण ए बराबर कोण बी, क्या है सही लिखा है? हाँ सही लिखा है, ठीक है। चलिए छठा प्रश्न हम लोग करेंगे, ठीक है भैया। चलो बाबू रेडी, चलिए कौन सा प्रश्न करेंगे, छठा वाला। सबसे पहले आपको एक समकोण त्रिभुज बनाना है। क्या करना है, सबसे पहले आपको ऐसे एक समकोण त्रिभुज बनाना है। मैंने बना लिया। इसमें कह रहा है कोण ए और कोण बी न्यून कोण है। कोण ए और कोण बी क्या है, न्यून कोण है, यानी ये दोनों कोण समकोण नहीं हो सकते, इनमें से कोई भी, ना ए ना बी। तो यहाँ पर बी नहीं हो सकता है। हाँ, ये दोनों क्या है, न्यून कोण है बोल रहा है, तो हम इसको सी यहाँ लिख देंगे। अब हमारे जो कोण है ये दोनों क्या हो गए, न्यून कोण हो गए ए और बी। लेकिन जो सी है वो क्या है, समकोण है, न्यून कोण नहीं है। आगे कहानी समझ चलना है, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना एक पैसे की। हम्म, मैंने कुछ नहीं किया अभी, ऐसे फिगर बना लिया है, आपको बना लेना है। इसमें आप लिख सकते हो, हम्म, क्या लिखोगे, रचना थोड़ा सा लिखवा दें क्या? देखिए दिया क्या है भाई, दो न्यून कोण, क्या दिया है? दो न्यून कोण, कोण ए और कोण बी, ये हमें दिया है, ठीक है। कह रहा है कि दो न्यून कोण दिया है, यानी कोण ए कोण बी क्या है, दोनों न्यून कोण है। तो आप इस चाहे तो लिखेंगे, ये थोड़ा सा लिखने का कोई मतलब नहीं लग रहा, उचित सही नहीं लग रहा है, इसको मत लिखो, दिया है। आप लोग सोच रहे होंगे काहे कटवा रहे हैं, देखो पहले समझ लिया करो, क्योंकि चीज़ें कहीं देख के तो लिखना नहीं है, समझ के लिखना है कि कैसे बेहतर से बेहतर हो सके। तो दिया है में हमें क्या दिया है, कह रहा है कॉस ए बराबर कॉस बी है, मेन ये दिया हमें, तो हम इसको लिखेंगे, ठीक है। कॉस ए बराबर कॉस बी, ये हमें दिया है, मुख्य पॉइंट की बात ये है, ठीक है। तो चलिए हमने क्या किया, एक त्रिभुज बना लिया। अब साथियों यहाँ पर आपको ध्यान देना है, एक्चुअली जो कॉस ए का सूत्र होता है वो क्या होता है, आपको समझ के चलना है। बताओ मुझे, यहाँ पे साइड में ये रफ कार्य में कहीं से आप समझिए, कॉस थीटा हो, कॉस ए हो या कॉस बी हो, कुछ भी हो, इसका सूत्र होता क्या है? लाल बटा कक्का से आपको मैं समझाया था ना, हाँ, आधार बटे कर्ण क्या होता बाबू? कॉस का जो सूत्र होता है आधार बटे कर्ण होता है, ये होता है ना भाई। सीधी सी बात है, क्या होता है, आधार बटे कर्ण। तो इसमें कोई कोण वोण तो दिया नहीं ना कोई भुजा दी है, बस ये दिया है कि ये क्या है, नब्बे अंश का है, क्योंकि दोनों अगर न्यून कोण है तो वो नब्बे अंश का होगा जो उस पर होगा भाई समकोण पर, सीधी सी बात है। तो साथियों इसी के आधार पर अगर हम इस फिगर में देखें तो कॉस ए का मान क्या, इसके सामने की भुजा लंब, ये क्या है लंब, ये क्या है कर्ण, ये क्या है आधार, इसके लिए ए के लिए। तो आधार बटे कर्ण, आधार क्या है इसमें ए सी अपान ए बी, क्या है ए सी अपान ए बी, समझते चलो, ठीक है, डन, इसमें कोई दिक्कत नहीं। आगे देखो, अगर कोण बी के लिए देखेंगे तो फिर ये लंब हो जाएगी, एंगल जब बी पर बनेगा बाबू तो इसके सामने की भुजा परपेंडिकुलर हो जाएगी, यानी ये लंब हो जाएगी, फिर ये आधार हो जाएगी, लेकिन कर्ण वही रहेगी, हाइपोटेनियस कभी नहीं बदलती है, ठीक है। तो ये बेस हो गया आधार, ये लंब हो गया परपेंडिकुलर या वर्टिकल, हम्म, ठीक है। तो इसके लिए क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण ही सूत्र होता है, तो आधार बी सी और कर्ण A B, B C upon A B. देखो यहाँ पे समझ के चलना बाबू, ठीक। यहाँ से हम एक काम कर सकते हैं, ए बी से ए बी को कैंसिल कर सकते हैं, आप लोगों को सिंप्लीफिकेशन करना आता है। तो ए सी बराबर क्या हो जाएगा, बी सी, ए सी बराबर बी सी। और ऐसी स्थिति में हम क्या लिख सकते हैं, कोण ए बराबर कोण सी बी। ये क्यों लिख दिया मैंने? अब आप कहोगे ऐसा मैंने क्यों लिख दिया, क्योंकि मेरे भाई मेरे बाबू आपने पढ़ा है कि अगर इसमें ए सी बी सी के बराबर है, ए सी मतलब ये और बी सी मतलब ये, तो समान भुजाओं के सम्मुख कोण तो बराबर होते हैं ना? समान भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो एसी का सम्मुख कोण क्या है? देखो जरा, एसी इसके सामने का कोण ए बी है ना, और बीसी, बीसी, बीसी के सम्मुख कोण कौन सा है? बीसी, बीसी का सम्मुख कोण ए है, ठीक है। तो मैंने थोड़ा उल्टा लिखा है, आप सीधा भी लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। एसी का सम्मुख कोण बी है ना, बीसी का सम्मुख कोण ए है ना, तो एसी का सम्मुख कोण क्या है? हाँ, एसी का सम्मुख कोण बी है, यहाँ बी लिख लो, यहाँ ए लिख लो, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। चाहे तो कोण ए बराबर कोण बी लिखो या बी बराबर ए लिखो, मतलब एक हुआ, ठीक है। यही सिद्ध करना था। लिख लीजिए नीचे, अतः सिद्ध हुआ। क्या लिखोगे? अतः सिद्ध हुआ। समझ में आया ना? ये आपका छठा प्रश्न भी हो गया। किसी को कोई डाउट है तो बताइए, निसंकोच बताइए, बिल्कुल आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है। ये छह क्वेश्चन हो गए। इस एक्सरसाइज में आपके कुल ग्यारह क्वेश्चन है, ठीक है। कितने हैं? ग्यारह हैं। इसको लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं आगे बढ़ता हूँ, जल्दी करिए। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ें। आप लोग क्या करेंगे, इस क्लास को लाइक शेयर जरूर करेंगे बाबू, ठीक है। चालीस मिनट से ज़्यादा क्लास हो रही है, इसको हम यहीं पे एंड कर देते हैं। क्लास को लाइक शेयर जरूर करना, ठीक है, जिससे कि अगली क्लास भी मिल सके। हाँ, बहुत बहुत थैंक यू. अगली क्लास का इंतजार करना। सुबह आठ बजे यूट्यूब पे फ्री लाइव होता है। फेसबुक पे भी आप हमें देख सकते हैं, अगर फॉलो किए हैं तो बिल्कुल फ्री, पेड वाला कोर्स भी फेसबुक पे बिल्कुल फ्री देते हैं। सामने से मैं हट गया हूँ, देखो चलो।